उत्तर प्रदेश के कैस जिलों में महिलाओं की चोटी काटने की घटनाएं सामने आ रही हैं। अब इलाभाद में भी चोटी कट्वा का आतंक देखने को मिल रहा है। इलाभा जिले के फूलपुर तहसील के धुर्रवा गाओं में तीन महिलाओं की रहस्ते मैं तरीके से चोटी काटने की घटना सामने आई है जिससे इलाखे में संसनी फैल गई है। चोटी कट्वा के नाम से लोगों में दहशत का महौल है और लोग तरह तरह की चर्चाय भी कर रहे हैं। दुर्रवा गाओं में एक आठवी क्लास की बच्ची की सोते समय अचानक चोटी कटने का मामला सामने आया जिसके बाद वो बेहोश हो गई। इसके बाद गाओं की ग्यारवी में पढ़ने वाली एक दुसी छात्रा और एक महिला के भी बाल काटे जाने की घटना से लोगों में हड़कंप मच गया। चोटी कटवा की अफवा से गाओं के लोग काफी डरे हुए हैं और अब वो अंद विश्वास में आकर जाण फूक का भी सहारा ले रहे हैं। हाला कि चोटी कटने की तमाम बारदात सामने आने के बाद लखनव इस्थित डिजीपी ओफिस ने एडवाईजरी जारी करते हुए इसे महज एक अफवाह बताया है। एडवाईजरी में लोगों को अफवाह पर ध्यान ना देने की अपील की गई है। न्यूस के लिए लाहबास से विमर्श्रवास्तों की रिपोर्ट।